नमस्कार दोस्तों, आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं भारत के प्रमुख बांधों से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं उन सभी प्रश्नों पर। तो चलिए अपना सेशन प्रारंभ करते हैं, देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, पढ़िए ध्यान से। भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध कौन सा है? तो बताइए, आपके सामने चार ऑप्शंस हैं। सबसे पहले आप कमेंट सेक्शन में रिप्लाई कीजिए, उसके बाद मैं आपको जवाब देता हूँ। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा अगर हम बात करें तो ये होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि टिहरी बांध। तो भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध कौन सा है दोस्तों? टिहरी बांध। अब इससे जुड़ी कुछ अन्य बातों पे बात कर लेते हैं। देखिए इसकी अगर हाइट की बात करें तो ये है लगभग 260.5 मीटर का, ठीक है। इसकी हाइट कितनी है याद रख लीजिए, 260.5 मीटर। क्यों याद रखनी है? क्योंकि ये भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध है, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात उसको भी जान लीजिए कि जो टिहरी बांध है वो भारत के किस प्रदेश में अगर प्रश्न बने तो दोस्तों उत्तराखंड में, ठीक है। चलिए दूसरी बात भी जान ली आपने। तीसरी बात जान लेते हैं कि जहाँ पे टिहरी बांध बना है, ठीक है, तो वो नदी आपकी दोस्त कौन सी है? वो है भागीरथी, ठीक है। और भागीरथी में ही आके वहीं पे एक नदी और मिलती है, उसका नाम है भिलांगना, ठीक है। अब देखिए इतना कुछ अगर आप जान लिए तो फिर आपसे प्रश्न नहीं छूटेगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। दूसरा प्रश्न देखिए ध्यान से, भारत में सबसे लंबा बांध है, तो बताइए भारत का सबसे लंबा नदी बांध कौन सा है? चारों ऑप्शन ध्यान से पढ़िए, मैं आपके जवाब का इंतजार कर लेता हूं। चलिए आते हैं आपके जवाब पे। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, हीराकुंड बांध, ठीक है। अब देखिए आपने जान लिया सबसे लंबा बांध हीराकुंड है। अब इससे जुड़ी अन्य महत्वपूर्ण बातों पे हम बात करेंगे, ठीक है। देखिए हीराकुंड बांध अगर पूछे किस प्रदेश में है दोस्तों, तो याद रखिएगा उड़ीसा में, ठीक है। किस प्रदेश में है? उड़ीसा में, बिल्कुल भूलिएगा नहीं, ठीक है। नदी पूछे किस नदी पर बना है, तो दोस्तों महानदी पर, ठीक है। किस नदी पर है? महानदी पर, ठीक है। महानदी से जुड़ी अन्य बातों के ऊपर बात करें तो महानदी छत्तीसगढ़ से एक सिंहवा पहाड़ी है, वहाँ से निकलती है। उसके बाद उड़ीसा में बहते हुए आके कहाँ पे गिर जाती है दोस्तों? बंगाल की खाड़ी में, ठीक है। चलिए अब हम अगले क्वेश्चन के ऊपर बात करेंगे। देखिए प्रश्न नंबर तीसरा प्रश्न नंबर एक से संबंधित है। अब इस क्वेश्चन का जवाब आप जल्दी से कमेंट सेक्शन में दीजिए। इसमें प्रश्न क्या है, टिहरी बांध में से किन दो नदियों के संगम पर स्थित है, ठीक है। तो निम्नलिखित में से बताइए किन दो नदियों के संगम पर है। अभी हमने बात किया था, तो इसमें राइट आंसर क्या है? भागीरथी और भिलांगना, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर चार। यहाँ पे देखिए एक जीके का प्रश्न आ गया डैम वाले सेशन में। चिल्का झील किस राज्य में स्थित है दोस्तों? तो प्रश्न नंबर चार का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी उड़ीसा। अब देखिए प्रश्न आपके सामने आ गया है, तो यूपीएससी 2020 में एक प्रश्न पूछा था, वो मैं आपसे डिस्कस कर लेता हूँ। तो देखिए उड़ीसा में, ठीक है, जो चिल्का झील है, और इस झील में एक पाई जाती है डॉल्फिन, जिसको बोलते हैं हम इरावदी डॉल्फिन, ठीक है, और यह मात्र चिल्का झील में ही पाई जाती है, ठीक है, इरावदी डॉल्फिन, ठीक है। और ये दोस्तों म्यांमार के इरावदी नदी में पाई जाने वाली डॉल्फिन है, जो सिर्फ और सिर्फ भारत के चिल्का झील में पाई जाती है, ठीक है। तो ये प्रश्न पूछा जा चुका है। चलिए प्रश्न नंबर पांचवा देखिए, हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? तो अभी हमने बात किया था कि हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है, जल्दी बताइए। उड़ीसा में, ठीक है। हीराकुंड बांध का निर्माण दोस्तों पूछा था एक एग्जाम में कि किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत हुआ था, ठीक है। तो हीराकुंड बांध का निर्माण दोस्तों प्रथम पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत हुआ था, फर्स्ट फाइव ईयर प्लान के अंतर्गत, ठीक है, इसकी स्थापना। अगर आपसे पूछा जाए कि राउरकेला जो स्टील प्लांट है उसको विद्युत कहाँ से मिलता है, उसको इलेक्ट्रिसिटी कहाँ से मिलता है, तो दोस्तों हीराकुंड बांध से, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर छह देखिए, रानी लक्ष्मीबाई बांध अवस्थित है। रानी लक्ष्मीबाई बांध कहाँ पे अवस्थित है दोस्तों, किस नदी पर? तो इसमें राइट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर ए, बेतवा नदी पर, ठीक है, तो याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर सात देखिए, इसमें कुछ कटपीट हो गया है, फिर भी आप प्रश्न नंबर सात देखिए। मैट्टूर बांध अवस्थित है, बताइए मैट्टूर बांध कहाँ पे अवस्थित है? ए है केरल, बी है कर्नाटक, सी है तमिलनाडु, डी है उड़ीसा। तो दोस्तों बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी तमिलनाडु, ठीक है। अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए किस नदी पर स्थित है मैटूर बांध, तो दोस्तों वो नदी हो जाती है कावेरी, ठीक है, इतना याद रखिएगा, बाकी बहुत सारी बातें करनी है, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर आठ देखिए, कोयना बांध स्थित है, बताइए कोयना बांध कहाँ पे स्थित है, किस प्रदेश में स्थित है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि महाराष्ट्र में, ठीक है। कोयना बांध कहाँ पे दोस्तों स्थित है? महाराष्ट्र में। किस नदी पर स्थित है? कोयना नदी पर स्थित है। कोयना नदी किसकी सहायक नदी है? तो दोस्तों कोयना नदी कृष्णा नदी की सहायक नदी है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अब देखेंगे हम प्रश्न नंबर नौ, अलमाटी बांध किस नदी पर स्थित है? बताइए अलमाटी बांध किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों इसमें right answer option number D Krishna नदी पर, ठीक है। अगर पूछ ले अलमाटी बांध किस प्रदेश में स्थित है, तो दोस्तों याद रखेंगे कर्नाटक में। कहाँ पे है दोस्तों? कर्नाटक में, ठीक है। तो ये दोनों जानकारी आप याद रखेंगे। चलिए प्रश्न नंबर दस देखिए, हीराकुंड बांध किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों अभी हमने थोड़ी देर पहले बात किया था महानदी पर, ठीक है। ये जितने भी क्वेश्चन हैं सारे सारे के सारे बहुत महत्वपूर्ण हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, थीन बांध किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों थीन बांध की बात करें तो यह ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाता है, रावी नदी के ऊपर स्थित है, ठीक है। थीन बांध को एक और नाम से जानते हैं, नाम है रंजीत सागर बांध। किस नाम से जानते हैं दोस्तों? रंजीत सागर बांध। चलिए थीन बांध दो प्रदेशों के मध्य में है, ठीक है। एक संशासित प्रदेश हो गया आपका जम्मू एंड कश्मीर और दूसरा हो गया आपका पंजाब, ठीक है। तो ये भी जानकारी आप याद रखेंगे। चलिए प्रश्न नंबर बारह देखिए, गांधीनगर, जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर बांध किस नदी पर निर्मित है? तो दोस्तों ये तीनों के तीनों बांध आपके ऑप्शन नंबर सी के साथ सही जाएगा जवाब, यानी चंबल नदी पर, ठीक है। जिसमें दोस्तों थोड़ा सा और जान लीजिए, अगर बात करें हम गांधी सागर, यहाँ पे गांधी नगर लिखा हुआ है, that is Gandhi Sagar. Gandhi Sagar बांध मध्य प्रदेश में देखने को मिलता है, ठीक है। गांधी सागर कहाँ पे देखने को मिलता है? मध्य प्रदेश में। जवाहर सागर कहाँ पे देखने को मिलता है? राजस्थान में, ठीक है। उसके बाद राणा प्रताप सागर ये भी राजस्थान में देखने को मिलता है, लेकिन अगर रहा ऑप्शन मध्य प्रदेश और राजस्थान के बाउंड्री पे तो भी राणा प्रताप के लिए सही जवाब होगा, ठीक है। और चंबल एक बांध है, वो भी चंबल नदी पे बनाया गया है, वो भी कहाँ पे है दोस्तों? राजस्थान में, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर तेरह देखिए, मैथान, एक मिनट, मैथान बांध, बाल पहाड़ी एवं तिलैया बांध किस नदी पर बनाए गए हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसका दोस्तों राइट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर बी, बराकर नदी पर। बराकर नदी कहाँ पे प्रवाहित होती है दोस्तों? झारखंड में, ठीक है। ये तीनों के तीनों बांध आपको झारखंड में देखने को मिलेंगे और बराकर लास्ट में जाके दामोदर में मिल जाती है। बराकर दामोदर की एक सहायक नदी है। प्रश्न नंबर चौदह देखिए, ये बड़े स्तर के एग्जाम के लिए बनाया गया प्रश्न है, देखिए ध्यान से, आपसे बड़ी आसानी से हो जाएगा, ठीक है। देखिए हीराकुंड बांध को मिला दीजिए किसके साथ? महानदी के साथ, ठीक है। पोंग डैम को मिला दीजिए ब्यास नदी के साथ। उसके बाद आपने टिहरी देख लिया, टिहरी बांध भागीरथी और थीन बांध रावी नदी पर। अब देखिए आपका कूट बन गया है, ए का फोर, उसके बाद बी का वन, ठीक है। तो देखिए ए का फोर बी का वन कहाँ पे देखने को मिल रहा है? तो दोस्तों आपको ऑप्शन नंबर ए में देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए आपने अगर जानकारी अच्छे से इकट्ठा की है तो क्वेश्चन आपसे नहीं छूटते हैं। प्रश्न नंबर पंद्रह भी देखिए कितना सिंपल हो गया क्वेश्चन आपके लिए। देखिए इसमें आपके लिए सूचियां हैं नदियों की और बांधों की सूचियां हैं, ठीक है। दोनों को मिला के और इस कोड से जवाब देना है, ठीक है। तो दीजिए, देखिए कावेरी नदी पर कौन सा बांध हमने देखा दोस्तों? कावेरी नदी पर मेट्टूर बांध देखा हमने, कहाँ पे? तमिलनाडु में। कृष्णा नदी पर कौन सा बांध है दोस्तों? अलमाटी बांध है, ठीक है। अलमाटी बांध किस प्रदेश में है? कर्नाटक में, ठीक है। नर्मदा नदी पर कौन सा बांध है दोस्तों? सरदार सरोवर बांध। कहाँ पे है सरदार सरोवर? गुजरात में, ठीक है। चंबल नदी पर अभी हमने देखा था गांधी सागर बांध, ठीक है। अब हमने मिला दिया, अब इसका जवाब कमेंट सेक्शन में जल्दी से दीजिए।
जल्दी से दीजिए। ए का टू, बी का वन, सी का फोर, डी का थ्री, ठीक है। तो डी का थ्री दो में है, सी का फोर एक में है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर सोलह देखिए, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। सूची ए में बांध है, सूची दो में नदी है, ठीक है। तो फरक्का बांध कहाँ पे दोस्तों? गंगा नदी पे, ठीक है। टिहरी बांध अभी देखा हमने कहाँ पे है? भागीरथी पे। थीन कहाँ पे है? रावी पे। नागार्जुन बांध कहाँ पे है? कृष्णा नदी पर, तेलंगाना में, ठीक है। नागार्जुन सागर बांध कहाँ पे है दोस्तों? कृष्णा नदी पर, कहाँ पे? तेलंगाना में। अब हमने मिला दिया, अब इसका राइट आंसर क्या होगा बताइए जल्दी से। फरक्का का हमने गंगा से मिलाया, यानी कि ए का थ्री, देखिए ए का थ्री केवल ऑप्शन नंबर सी में है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर सत्रह, ये भी बड़े स्तर के एग्जाम के समतुल्य है। देखिए ध्यान से, सूची एक को सूची दो से मिल, मिलाना है, ठीक है। तो सूची वन में बांध है, सूची दो में राज्य है, मिलाइए जल्दी से। तुंगभद्रा बांध कहाँ पे दोस्तों? तुंगभद्रा नदी पर। और तुंगभद्रा नदी कहाँ पे प्रवाहित होती है? कर्नाटक में, ठीक है। और आके मिलती है किसे? कृष्णा से, ठीक है। तो तुंगभद्रा नदी पर तुंगभद्रा बांध है, कहाँ पे है तुंगभद्रा नदी? कर्नाटक में। लोअर भवानी दोस्तों ये है आपके तमिलनाडु में, ठीक है। इडुकी बांध आपको केरल में देखने को मिलेगा पेरियार नदी पर। नागार्जुन सागर बांध देखिए यहाँ पे आंध्र प्रदेश ऑप्शन में है, ये 2014 से पहले अगर ये क्वेश्चन होता तो आंध्र प्रदेश होता, लेकिन वर्तमान में आंध्र प्रदेश को तेलंगाना करके देखिए, ठीक है। अब मैंने आप लोग को मिला के दिखा दिया, अब इसका राइट आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में आप लोग बताइए, ठीक है। ए का आपका किसमें मिलाया आपने? फोर में, तो ए का फोर सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन नंबर सी में देखने को मिल रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर अठारह देखिए जल्दी से, बहुत ही इजी प्रश्न हो गया। मेट्टूर बांध किस नदी पर बनाया गया है? ठीक है, तो मेट्टूर बांध दोस्तों किस नदी पे है? कावेरी नदी पर। कहाँ पे देखा हमने? तमिलनाडु में, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर उन्नीस, अलमाटी बांध किस नदी पर और किस राज्य में बनाया गया है? तो दोस्तों अभी जल्दी ही बताया, अलमाटी बांध कृष्णा नदी पर है और कर्नाटक राज्य में है, ठीक है। अभी कुछ नए क्वेश्चंस आएंगे, अभी तो आपके लिए ये नया नया पुराना हो गया है ना। नागार्जुन सागर बांध आपने अभी देखा था किस राज्य में स्थित है दोस्तों? तो तेलंगाना में, ठीक है। किस नदी पर है नागार्जुन सागर बांध? तो कृष्णा पे, ठीक है। अब देखिए आपके लिए बहुत आसान हो गया डैम। चलिए प्रश्न नंबर 21 देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? ठीक है, तो देखिए सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी पर है, बिल्कुल सही सुमेलित है। तिलैया बांध कोडाव नदी पर नहीं है, तिलैया बांध अभी हमने देखा था बराकर नदी पे, ठीक है। गांधी सागर बांध चंबल नदी पर है, बिल्कुल सही बात है। नागार्जुन सागर बांध कृष्णा नदी पर है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट होगा, यानी कि तिलैया बांध कोडाव नदी पर नहीं है। तिलैया बांध किस नदी पर है दोस्तों? बराकर, ठीक है। तिलैया मैथान यह भी हमने देखा था, ठीक है, किस नदी पर? बराकर नदी पर। कहाँ पे देखा था? झारखंड में, ठीक है।
प्रश्न नंबर 22 देखिए, चमेरा बांध हिमाचल प्रदेश के किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों चमेरा बांध हिमाचल प्रदेश में अगर देखें तो रावी नदी पर स्थित है। हमने देखा था रावी नदी पर दो प्रमुख बांध देखे थे हमने, एक चमेरा बांध और एक देखा था हमने थीन बांध, ठीक है। और थीन बांध को एक नाम से और जानते हैं, वो है रंजीत सागर बांध, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर यहाँ पे देखिए 22 के बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा आप। प्रश्न नंबर 23 देखिए, साबरमती बांध गुजरात के किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों साबरमती नदी पर, ठीक है। इसके बारे में बहुत कुछ नहीं, यहाँ पे देख लीजिए किस जिले में है, अहमदाबाद में, ठीक है, तो याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर 24 देखिए, ब्यास बांध किस नदी पर स्थित है दोस्तों? तो ये भी आपके ब्यास नदी पर स्थित है। और महत्वपूर्ण बात याद रखिएगा, ब्यास नदी के पंजाब वाले हिस्से में, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में नहीं, कंफ्यूज नहीं होइएगा। चलिए, उमियाम बांध असम में किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों उमियाम बांध असम में उमियाम नदी पर स्थित है। बहुत ही महत्वपूर्ण है, एग्जाम में पूछा गया है, तो याद रखेंगे आप, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर 26 देखिए, तीस्ता नदी घाटी बांध जो सिक्किम में है, ठीक है, वो किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों सिंपल सी बात है, तीस्ता नदी पर, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर 27 देखिए, तवा बांध, ठीक है, हमने तवा शेर हिरण वाला नदी देखा था ना, तो तवा बांध किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों तवा नदी पर, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाता है, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर 28 देखिए, रंगित नदी बांध, ठीक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा, यूपीएससी में पूछा हुआ प्रश्न है, ठीक है। तो रिंगित एक्चुअल में है, लेकिन यहाँ पे रंगित लिखा हुआ है, तो रंगित नदी बांध सिक्किम में किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों इसमें ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। जो रंगित नदी है ये ताप, उसकी क्या बोलते हैं, तीस्ता की एक सहायक नदी है, ठीक है, याद रखेंगे तीस्ता की एक सहायक नदी है रंगित नदी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 29। यहाँ पे थोड़ा सा देख लीजिएगा, ठीक है, रंगित नदी और तीस्ता का थोड़ा संबंध यहाँ पे मैंने बताया है, उसको पढ़ लीजिएगा। प्रश्न नंबर 29 देखिए, पायकर बांध तमिलनाडु में किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर ए इसका राइट है, यानी कि पायकर नदी पर, ठीक है, तो ये भी आप याद रखिएगा। प्रश्न नंबर 30 देखिए, पेरियार बांध केरल में किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा बताइए, पेरियार नदी, ठीक है। और पेरियार नदी कहाँ पे है? केरल में। और पेरियार नदी पर ही एक डैम और है, अभी हमने देखा था, नाम है इडुक्की, ठीक है। तो याद रखिएगा इडुक्की डैम 2018 में न्यूज में था, क्योंकि इडुक्की डैम टूटा था, जिसकी वजह से केरल में बहुत ही भीषण बाढ़ आई थी, ठीक है। चलिए अब देखेंगे हम कुछ अन्य इंपॉर्टेंट प्रश्न। एक महत्वपूर्ण बात दोस्तों, अगर आपको सेशन पसंद आता है तो सेशन को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ये आपकी जिम्मेदारी है, ठीक है। बहुत बार बार नहीं बोलूँगा, एक बार बोल रहा हूँ। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप जरूर जुड़िएगा, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर 31 देखते हैं।
नर्मदा घाटी बांध किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों इसमें राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा इसका, नर्मदा नदी पर, ठीक है। और इसमें थोड़ा सा महत्वपूर्ण पॉइंट्स मैंने जोड़ा है, उसको आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। क्योंकि नर्मदा नदी को मध्य प्रदेश में कहीं कहीं पे रीवा के नाम से भी जानते हैं, तो कुछ महत्वपूर्ण विशेषता मैं जोड़ दिया हूँ, ठीक है। तो वीडियो को रोक के पढ़ लीजिएगा। चलिए प्रश्न नंबर बत्तीस देखिए, मयूराक्षी बांध पश्चिम बंगाल के किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों पश्चिम बंगाल में एक नदी है मयूराक्षी नाम का, ठीक है। तो मयूराक्षी नदी पर ही स्थित है मयूराक्षी बांध, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए इसके बारे में भी थोड़ा सा मैंने यहाँ पे जोड़ रखा है, ठीक है, कहाँ पे है कैसे है, थोड़ा सा वीडियो रोक के पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर तैंतीस देखिए, मालप्रभा बांध कर्नाटक के किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों जाहिर सी बात है मालप्रभा नदी पर है ना, तो इसमें ज़्यादा कुछ सोचना नहीं है, जब नदियों के नाम पर ही क्वेश्चन बन जाए तो ईजी हो जाता है। अगला प्रश्न देखिए, जवाई बांध राजस्थान में है, किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों प्रश्न नंबर चौंतीस का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बताइए डी, यानी कि जवाई नदी, ठीक है। और जवाई नदी दोस्तों लूनी की एक सहायक नदी है, ठीक है। जवाई नदी लूनी की एक सहाय सहायक नदी है, ट्रिब्यूटरी है, याद रखेंगे आप। चलिए यहाँ पे थोड़ा सा उसके बारे में मैंने जोड़ा है, ये स्वयं पढ़िएगा आप। चलिए प्रश्न नंबर पैंतीस देखिए, रामगंगा बांध किस नदी पर स्थित है, कहाँ पे? उत्तराखंड में। तो रामगंगा बांध दोस्तों रामगंगा नदी पर स्थित है, याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर छत्तीस देखिए, पोचमपाद बांध तेलंगाना के किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट होगा, यानी कि गोदावरी नदी पर, ठीक है। तो याद रखिएगा पोचमपाद बांध तेलंगाना में किस नदी पर स्थित है, बताइए? गोदावरी नदी पर, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा पॉइंट है पोचमपाद बांध से संबंधित, इसको भी आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए आंध्र प्रदेश यहाँ पे मेंशन है, लेकिन ये वर्तमान तेलंगाना में हो गया है, तो इसको करेक्ट कीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए, नीमो बाजगो बांध लेह के किस नदी पर स्थित है? ठीक है, पहली बात तो ये लेह लद्दाख में है, ठीक है, और नाम क्या है? नीमो बाजगो बांध। अब आपको इनमें से बताना है किस नदी पर स्थित है। तो दोस्तों इसमें जो राइट आंसर है एक्चुअल में सुरु नदी होगा, ठीक है। सुरु नदी हिंद महा सॉरी सिंधु की एक सहायक नदी है, ठीक है। लेकिन अगर सुरु नदी ऑप्शन में नहीं मिलता है, सिंधु नदी मिलता है ऑप्शन में, तो सिंधु करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर अड़तीस देखते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा उसके बारे में। प्रश्न नंबर अड़तीस देखिए, श्री महेश्वर जल विद्युत बांध मध्य प्रदेश में किस नदी पर स्थित है? तो प्रश्न नंबर अड़तीस का जो राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, नर्मदा नदी पर। चलिए प्रश्न नंबर उनतालीस देखिए, मंडी बांध हिमाचल प्रदेश के किस नदी पर स्थित है? प्रश्न नंबर उनतालीस का जो राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, यानी कि ब्यास नदी पर, और इसको पंडोह बांध के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं दोस्तों? पंडोह बांध, ठीक है। तो याद रखिएगा मंडी जिला है इसलिए उस बांध का नाम मंडी बांध भी पड़ा हुआ है। चलिए प्रश्न नंबर चालीस देखिए, माता टीला बांध जो उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की सीमा पर है किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों प्रश्न नंबर चालीस का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी है, बेतवा नदी पर, ठीक है। तो याद रखिएगा इसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पे पॉइंट है, कब बना था उन्नीस सौ अंठावन में, ठीक है। तो ये बातें आप पढ़ लीजिएगा ध्यान से। चलिए प्रश्न नंबर इकतालीस देखिए, लिंगनमक्की बांध कर्नाटक में किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों प्रश्न नंबर 41 का right answer option number B Sharavati नदी पर, ठीक है। शरावती नदी पर ही आपका देखिए एक बहुत ही बड़ा झरना स्थित है जिसका नाम पहले गलसोपा था। आप बताइएगा अभी जो भारत का सबसे ऊंचा झरना है, ठीक है, वो वराही नदी पर है, उसका नाम क्या है, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर बयालीस देखिए, इकतालीस के बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा। प्रश्न नंबर बयालीस है, लखवर बांध उत्तराखंड में किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों प्रश्न नंबर बयालीस का आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यमुना नदी पर, ठीक है। तो ये भी आप याद रखिएगा, यमुना नदी पर किस जिले में पूछ ले तो देहरादून में, ठीक है, ये भी आप याद रखेंगे। चलिए प्रश्न नंबर तैंतालीस देखते हैं, काकरापार बांध गुजरात में किस नदी पर स्थित है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, याद रखेंगे आप। काकरापार जो बांध है ये ऑप्शन नंबर सी इसका राइट होगा, ताप्ती नदी पर स्थित है, ठीक है, कहाँ पे? गुजरात में। चलिए प्रश्न नंबर चौवालीस देखते हैं, बांध के संबंध में जल ग्रहण क्षेत्र का स्थान कहाँ होता है? ये पीसीएस में पूछा हुआ प्रश्न है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों बांध के ठीक पीछे होता है, ठीक है, बांध के पीछे होता है जो जल ग्रहण क्षेत्र होता है बांध का, ठीक है, तो याद रखेंगे आप। चलिए प्रश्न नंबर पैंतालीस देखिए, इंदिरा गांधी नहर बांध जो पंजाब में है वो किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों इंदिरा गांधी नहर बांध ये सतलज और ब्यास का जहाँ मिलन होता है, ठीक है, उसको हरिके बैराज के नाम से जानते हैं, तो याद रखेंगे आप। चलिए प्रश्न नंबर छियालीस देखिए, यहाँ पे थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा उसके बारे में। प्रश्न नंबर छियालीस देखिए, गिरना बांध महाराष्ट्र में है, तो किस नदी पर स्थित है गिरना बांध? प्रश्न नंबर छियालीस का जो राइट आंसर होगा वो आपका होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि गिरना नदी पर, ठीक है, तो याद रखेंगे आप प्रश्न नंबर छियालीस को। और ये ताप्ती की एक सहायक नदी है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है, गिरना नदी ताप्ती की एक सहायक नदी है। चलिए प्रश्न नंबर यहाँ पे देखिए सैंतालीस, अड़तालीस, उनचास ऐड नहीं हो पाए हैं, ठीक है, तो इसलिए प्रश्न नंबर पचास देखिए, घाट प्रभा बांध कर्नाटक में किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों घाट प्रभा नदी पर, ठीक है, ये भी आप याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला प्रश्न।
गंडक बांध बिहार में किस नदी पर स्थित है? तो गंडक नदी पर, यह भी आप याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर बावन देखिए, चंबल बांध राजस्थान में किस नदी पर स्थित है? तो थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया था चंबल नदी पर। चलिए प्रश्न नंबर तिरपन देखिए, भद्रा बांध कर्नाटक में किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों भद्रा बांध तो ये भद्रा नदी पर है और इस भद्रा और तुंग मिलके तुंगभद्रा बनाती हैं, ये भी याद रखिएगा। और तुंगभद्रा किसकी सहायक नदी है? कृष्णा की, ठीक है। और तुंगभद्रा नाम का डैम भी कहाँ पे है? कर्नाटक में, ये भी आप याद रखेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा। चलिए प्रश्न नंबर चौवन देखिए, बारगी बांध मध्य प्रदेश में किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों बताइए किस नदी पर स्थित है? प्रश्न नंबर चौवन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बारगी नदी पर। ये भी याद रखेंगे बारगी नदी कहाँ पे है। चलिए प्रश्न नंबर पचपन देखिए, अपर पेन गंगा बांध महाराष्ट्र के किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों प्रश्न नंबर पचपन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पेनगंगा नदी पर। कहाँ पे पेनगंगा? महाराष्ट्र में। कहाँ पेनगंगा किसकी सहायक नदी है? दोस्तों गोदावरी की, ठीक है। और दक्षिण भारत की बूढ़ी गंगा किसको कहते हैं? गोदावरी को। चलिए प्रश्न नंबर छप्पन देखिए, पंचेत हिल बांध पश्चिम बंगाल में किस नदी पर स्थित है? तो प्रश्न नंबर छप्पन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, दामोदर नदी पर, ठीक है। इसका उद्घाटन कब हुआ था दोस्तों? उन्नीस सौ उनसठ में। कब हुआ था दोस्तों? याद रखेंगे उन्नीस सौ उनसठ में। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं प्रश्न नंबर संतावन। प्रश्न नंबर संतावन ध्यान से देखिए, कोयल कोरो बांध, ठीक है, पश्चिम बंगाल में किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों देखिए ये प्रश्न न लॉजिकली गलत है। कोयल कोरो दो नदियां हैं, ये दोनों नदियां जहां पे मिली हुई हैं, इन दोनों नदियों पे एक बांध बना है जिसका नाम है कोयल कोरो। तो इनमें से कोई भी ऑप्शन आपका राइट नहीं होने वाला है, ठीक है। तो याद रखेंगे कोयल कोरो बांध कोयल कोरो नदी पर स्थित है, ठीक है। पश्चिम बंगाल में नहीं है दोस्तों, पश्चिम बंगाल और झारखंड के बाउंड्री पे है। अगर इनमें से देखेंगे ऑप्शन तो दामोदर नदी की सहायक नदी हो जाती हैं, लेकिन वो दोनों नदियां अलग-अलग हैं, कोयल और कोरो, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर अंठावन देखिए, कोल डैम बांध हिमाचल प्रदेश में है, किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों प्रश्न नंबर अंठावन का जो राइट आंसर है वो आपका हो जाता है, बताइए, ऑप्शन नंबर ए, सतलुज नदी पर, ठीक है। अगर पूछ ले शहर या जिला तो बिलासपुर, ठीक है, याद रखेंगे बिलासपुर, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर उनसठ देखते हैं, कदाना बांध गुजरात में किस नदी पर स्थित है? तो प्रश्न नंबर उनसठ का आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, माही नदी पर। कहाँ पे? गुजरात में। माही नदी ही भारत की एक ऐसी नदी है जो कर्क रेखा को दो बार काटती है, ठीक है, ये भी आप याद रखेंगे। प्रश्न नंबर साठ देखिए, किसाऊ बांध हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के मध्य है, ये किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों इसमें जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, टॉन्स नदी। ये टोन नदी नहीं है दोस्तों, टोन नदी मध्य प्रदेश में बहती है और यमुना की सहायक नदी है, लेकिन ये टॉन्स नदी है, ये हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के बीच में बहती है और इसके ऊपर बना है किसाऊ बांध, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर इकसठ देखिए, जायकवाड़ी बांध जो महाराष्ट्र में है वो किस नदी पर बनाई गई है? तो प्रश्न नंबर इकसठ का राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए गोदावरी नदी पर, ठीक है। और किस शहर में है अगर पूछ ले तो औरंगाबाद, ठीक है, ये भी आप याद रखेंगे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर बासठ, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इंदिरा सागर बांध मध्य प्रदेश में किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों प्रश्न नंबर बासठ का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी नर्मदा नदी पर। कौन सा डैम है? इंदिरा सागर बांध कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में, ठीक है। और देखिए नर्मदा नदी पर और भी तीन चार बांध महत्वपूर्ण है, एक तो ओंकारेश्वर बांध और एक है क्या, गांधी, ठीक है, नहीं सरदार सरोवर बांध, ठीक है, गांधी तो आपके चंबल पे था। चलिए प्रश्न नंबर पैंसठ देखिए, हरके बैराज पंजाब में किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों बहुत सिंपल सा क्वेश्चन हो गया, सतलज और ब्यास जहाँ पे मिलती हैं वहीं पे है हरके बैराज, ठीक है, और कहाँ पे है? पंजाब में। चलिए प्रश्न नंबर छाछठ देखिए, नाथपा झाकड़ी बांध बहुत ही महत्वपूर्ण है, एग्जामों में पूछा गया है, हिमाचल प्रदेश में है, किस नदी पर स्थित है, आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है। तो दोस्तों इसमें राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए नाथपा झाकड़ी बांध सतलुज नदी पर है। और यह प्रकार, यह जानते हैं क्या है, ये कंक्रीट और ग्रेविटी डैम दोनों है, ठीक है। तो एक प्रश्न ये भी बना था कि निम्नलिखित में से कंक्रीट और ग्रेविटी दोनों प्रकार के डैम से कौन सा सुसज्जित डैम है, ठीक है, तो नाथपा झाकड़ी बांध, ठीक है, ये कंक्रीट और ग्रेविटी दोनों प्रकार का है। प्रश्न नंबर सड़सठ देखिए, छोम बांध महाराष्ट्र में किस नदी पर स्थित है? ठीक है, तो कब से दोस्तों हम जिक्र कर रहे हैं, ठीक है, नदियों के ऊपर कहाँ पे कौन सी नदी है, कैसी नदी है, ठीक है। हमने देख लिया कावेरी नदी कहाँ पे है, कर्नाटक और तमिलनाडु में। टोंस नदी हमने देख लिया हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के बीच में। बारगी नदी हमने मध्य प्रदेश में देख लिया, तो एक ही नदी तो बच रही है, कृष्णा नदी, ठीक है, तो कोई और नदी तो होगी नहीं, है ना। तो ऐसे एलिमिनेट करके भी आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। इस क्वेश्चन का जवाब आप कमेंट सेक्शन में जल्दी से दीजिए। प्रश्न नंबर अड़सठ देखिए, छिंडकल बांध कर्नाटक में किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों ए है बेतवा, बी है कृष्णा, सी है घाटप्रभा, डी है कालिंदी नदी, ठीक है। तो प्रश्न नंबर अड़सठ का राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी घाटप्रभा नदी, ठीक है। तो याद रखेंगे छिंडकल और इसको हिडकल बांध के नाम से भी जानते हैं। चलिए प्रश्न नंबर उनहत्तर देखिए, बाणसागर बांध मध्य प्रदेश के किस नदी पर स्थित है? बहुत ही फेमस क्वेश्चन बनता है दोस्तों, ये सोन नदी पर स्थित है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। तो बाणसागर बांध मध्य प्रदेश में सोन नदी पर स्थित है। चलिए प्रश्न नंबर सत्तर देखिए, बाली मेला बांध उड़ीसा में किस नदी पर स्थित है? तो प्रश्न नंबर सत्तर का जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाता है आपका, जल्दी बताइए, सेलुरु नदी। ठीक है, सिलेरू नदी। तो अगर पूछे किस प्रदेश में है तो उड़ीसा प्रदेश में कौन सा बाली मेला बांध, ठीक है, नदी है सिलेरू नदी। ये बातें आप याद रखेंगे। देखिए अब अंततः मैं आपसे बोलूँगा कि आज का सेशन देखिए, यहाँ पे सभी महत्वपूर्ण डैम को तो हमने जिक्र कर लिया है, ठीक है। अब इक्का दुक्का अगर बच भी जाता है तो उसको हम शॉर्ट सेशन में कर लेंगे। बाकी आप अगर नए हैं तो चैनल से जरूर जुड़िए, ठीक है। अगर वीडियो की क्वालिटी पसंद आती है, ठीक है, तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। बाकी अपना ख्याल रखिए, खूब पढ़ाई कीजिए।